कॉंग्रेस और इंडी गडबंधन का हिदिन एजेंडा छुपा हुआ एजेंडा है कि स्टी और ओबी सी का हक छीन कर मुस्लिमों को देना कॉंग्रेस कहती है कि देश के संसादरों पर पहला हक मुसल्मानों का है कि देश के संसादरों पर पहला हक गरीबों का है दिसंबर 2006 को नैशनल डेवलेप्मेंट काउंसिल को संबोधित करते हुए प्रदान मंत्री मनमहुन सिंग ने कहा था और मैं याद लाना चाहता हूँ पर प्रदान मुसलिम मनमद मों और मियान जान बुछ कर दिया था यूकि अपरेल 2009 में फिर सक्डेय शचाहते है मनमोहन सिंह ने मुंबई में प्रेस कांफरेंस के दौरान एक प्रश्ण के जवाब देते हुए फिर अपने बयान को सही ठैराया और कहा कि माइनौरिटीज का खास कर मुस्लिमों को प्रायर्टी मिलनी चाहिए और उनको संसाधनों उक देश के संसाधनों पर पहला हथ होना चाहिए सचर्चर कमिटी की रिपोर्ट के माधम से गलत बयानी की गई और मुस्लमानों को हालत दलितों से भी खराब है ये कहा गया मतलब यह है कि कॉंग्रेस पहले से ही आधार बना रहे थी कि ये इन के प्रकारें मुस्लिम को एस सी अनुसूर्च जाती घोशित कर मुस्लमाने को एस सी आरक्षन की वैटता दिलायर दी जाए कॉंग्रेस की एस सी एस्टी और ओबी सी के अधिकारों पर डाका डालने की यह आदत बहुत पुरानी है यहां तक कि बावा साथ भीम्राव एम्वेटकर ने 27 अक्तूबर 1951 को कहा था कि पिछले 20 वर्षों में पंडित नहरु ने 2000 भाशन दिये हैं लेकिन उन्हों ने एक काज़ा लगा सकते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी को हमारे लोगों के प्रती कितनी सहानव होती है पंडित मेरू हमेशा मुसल्मानों के पक्ष में रहते हैं मैं नहीं चाहता कि मुसल्मानों की अपेक्षा हूं कदा भी हम नहीं चाहते हैं कि मुसल्मानों की अपेक्षा हूं कॉंग्रेस ने राश्ट्रिय धार्मिक और भाशाई अल्पसरिय प्वेक आयोग का गटन कर ये साजिश श्रची कि मुस्लमानों में भी जाती है। इसलिए उनमें भी स्थी माना जाए और स्थी लिस्ट में आरक्षन दिया जाए। कोई ऐसी अगर धर्म बदलकर मुस्लमान लगता है तो उसका ऐसी दर्जा बना रहे साथ ही OBC के 27 परशन से 6 परशन काट कर मुस्लमानों को आरक्षन दिया जाए। कॉंग्रेस ने कोर्ट के कानून को बदलकर AMU जामिया में लिया जैसे संस्थानों में SCST OBC रिजर्वेशन को ख़द्म किया। 1981 में कॉंग्रेस ने SCST और OBC के रिजर्वेशन को चीनने के लिए अलग AMU अमेंडमेंट एक 1981 लाकर कोर्ट के पैसले को बदल दिया। कॉंग्रेस सभी जातियों को OBC यानी सामाजिक और स्ट्रेक्शनिक रूप से पिठरा बता रही है। कॉंग्रेस ने आंतरप्रदेश में चार मार मुस्लिम रिजर्वेशन को एविल्मेंट करने की कोशिश की। सुप्रिम कोर्ट की इंटर्वेंशन के कारब कॉंग्रेस सरकार इसे लागू नहीं कर पाई। 2009 में लोकसभाई एलेक्शन में अपने मैनिफेस्टों को कॉंग्रेस ने जॉप और एजुकेशन में मुस्लमानों को नेशन वाइड रिजर्वेशन देने की प्रॉमिस किया था। 2011 में UTA2 के दौर और Minority Affairs Ministry OBC कोटा के भीतर 8.4 सब कोटा का प्रसाओ रखा जिसमें मुसलमानों के लिए 6% रिजर्वेशन शामिक था। 2014 में लोगसवाई Election Manifesto में भी Congress ने इस तरह की बातें की इस बाहर भी Congress अपने मेनिफेस्टों में इसी तरह की बातें कर ली है। करनाटक में बाजरपा सरकार ने Religion Based Preservation को ख़त्म कर दिया था। लेकिन Congress की सरकार आते ही तमाम मुसलिम को OBC कैटिगरी में डाल दिया। कि भहुसंख्यत वाद की कोई जगह नहीं है। मतलब उन्होंने SC, ST, OBC से सब नफरत है क्योंकि देश में भहुसंख्यत आबादी इनी करीप लोगों की है। इनी वर्गों की है। यह Congress का मेनिफेस्टों है और यह Congress का intention है।